Hello friends, beauty of nature YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है petal fall पे कौन सी स्प्रे की जाए। सबसे पहले आज हम शुरुआत करेंगे फंगीसाइड से। petal fall पे सबसे पहले जो हमारा फंगस पनपता है वो है पाउडरी मिल्ड्यू। सबसे पहले तो मैं बात करूंगा कि हम पाउडरी मिल्ड्यू को कैसे पहचान सकते हैं। पाउडरी मिल्ड्यू जो है वो सेब की टहनियों की नई ग्रोथ पे सबसे पहले पनपता है। शुरुआती समय में ये पत्तियों के निचली तरफ वाइट से पाउडर के रूप में रहता है, जो कि उसके बाद ये धीरे-धीरे पत्तियों की दोनों तरफ दिखाई देना शुरू हो जाता है, जैसा कि आप इस फोटो में भी देख सकते हो। पाउडरी मिल्ड्यू एक निश्चित तापमान में बहुत तेज़ी से पनपता है। पाउडरी मिल्ड्यू को पनपने के लिए 10 से 25 डिग्री का तापमान और 70 से 100 परसेंट ह्यूमिडिटी की आवश्यकता होती है। जैसा कि इस साल का हमारा यहाँ का वेदर है वो इसके लिए बहुत अनुकूल है। पाउडरी मिल्ड्यू की रोकथाम के लिए मैं कुछ एक प्रोडक्ट्स के नाम बताना चाहूँगा। सबसे पहला जो प्रोडक्ट है वो है स्कोर, जो काफ़ी समय से हम लोग करते भी आ रहे हैं। ये एक सिस्टेमिक फंगीसाइड है, इसका पाउडरी मिल्ड्यू के ऊपर काफ़ी अच्छा कंट्रोल रहता है। दूसरा प्रोडक्ट है नेटिवो। नेटिवो भी इसके लिए बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। इसके अलावा आप कंटाफ और इंडेक्स करके भी दो प्रोडक्ट आते हैं, वो भी आप पाउडरी मिल्ड्यू के लिए आप इसे उपयोग में ला सकते हैं। फंगीसाइड के बाद हम बात करेंगे न्यूट्रिएंट्स की। न्यूट्रि-, न्यूट्रिएंट्स के रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो पहले भी अपलोड की है, जो petal fall के ऊपर कौन सी स्प्रे की जाए उसके रिगार्डिंग मैंने बनाई थी। petal fall के समय हमें ऐसे न्यूट्रिएंट्स यूज़ करने हैं जो कि सेल डिवीज़न और फ्रूट डेवलपमेंट के लिए बहुत उपयोगी रहे। यहाँ पर मैंने कुछ एक प्रोडक्ट्स के नेम बताए हैं जो कि हमारे सेल डिवीज़न और फ्रूट डेवलपमेंट के लिए अच्छा काम करते हैं। सबसे पहला जो प्रोडक्ट है उन्नीस उन्नीस उन्नीस, इसमें उन्नीस परसेंट नाइट्रोजन, उन्नीस परसेंट पोटाश और उन्नीस परसेंट फास्फोरस रहता है। इसके बाद बारह इकसठ ज़ीरो, इसमें बारह परसेंट नाइट्रोजन और इकसठ परसेंट फास्फोरस रहता है। नेक्स्ट है सैनिफॉस, इसमें तेईस परसेंट फास्फोरस रहता है, तीन परसेंट कैल्शियम भी रहता है और कुछ एक मात्रा में नाइट्रोजन भी उपलब्ध रहता है। न्यूट्रिएंट्स के बाद हम इंसेक्टिसाइड के बारे में भी बात करेंगे, क्योंकि कई जगह पर इस समय सुंडिया और माइट्स की प्रॉब्लम भी रहती है। सबसे पहले हम बात करेंगे माइट की। माइट आज के समय में हमारे किसानों के लिए बहुत बड़ी समस्या बन चुकी है। कीटनाशकों के बहुत ज़्यादा प्रयोग करने के कारण हमारे बगीचों में आज के समय में माइट की समस्या बहुत ज़्यादा पनप रही है और साथ में जब से एंटी हेल नेट्स वगैरह लगाने शुरू किए हैं उसके कारण भी माइट की समस्या बहुत ज़्यादा उत्पन्न हो रही है। जिन किसानों के बगीचों में माइट की समस्या ज़्यादा रहती है वो इस समय petal fall के समय या फिर पीनट स्टेज के आसपास माइट की स्प्रे कर सकते हैं। माइट को मारने के जो कीटनाशक होते हैं वो दो तरह के होते हैं। एक होता है जो अंडों को मारता है और एक होता है जो अडल्ट्स को मारता है।
अगर आप माइट के अंडों को मारना चाह रहे हो तो ये वाला समय सबसे अच्छा है स्प्रे करने के लिए। कई किसानों का मानना है कि यदि माइट की स्प्रे petal fall या पीनट स्टेज के आसपास की जाए तो सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव रहती है। अब मैं कुछ एक प्रोडक्ट्स के नाम लूँगा जो माइट को मारने के लिए काफ़ी इफ़ेक्टिव है। ओबेरॉन और मेडन, ये दो प्रोडक्ट ऐसे हैं जो माइट के अंडों को मारने में सक्षम है। इसके अलावा एक प्रोडक्ट है मजिस्टर, ये माइट के अडल्ट्स को मारता है, इसका अंडों पे कोई इफ़ेक्ट नहीं रहता। जिन किसानों के बगीचों में सुंडियों की दिक्कत रहती है, वो अपने बगीचों में मेलाथियान या फेम का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ और साथ में मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले समय में मेरी वीडियोस आप लोगों तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।